टेस्टी पूड पॉइंट में आप सभी का स्वागत है आज हम बनाएंगे अमरूत का शर्बत पेरू का शर्बत या मार्केट में इसे गुववा ड्रिंक भी बोलते हैं तो ज्यादा तर हम इसे मार्केट से खरीद के लेके आते हैं लेकिन घर पर यह बहुत आजानी से इसक पके हुए अमरूत पके हुए ही लेना है अंदर से सफेद होते हैं गुलाबी होते हैं आप कोई भी अमरूत यूज कीजिए सबसे पहले इस तरह से चोटे टुकडों में इसको कट करना है और कट करने के बाद एक बड़ा सा मिक्सर जार लेंगे आपके पास जूसर है तो आप बना सकते हैं तो इसके अंदर अमरूत मिलाएंगे अब मिलाएंगे हम दो से तीन चुटकी सेंदा नमक नॉर्मल नमक या कारा नमक भी आप इसके अंदर मिला सकते हैं अब हम मिलाएंगे आधा कप ठंडा पानी आधा कप ही पानी डालना है ताकि अच्छे से पेस्ट रेडी हो जाए अब हमें मिक्सर को सिर्फ 10 से 15 सेकंड के लिए ही चलाना है उससे जादा नहीं 10-15 सेकंड के बाद आप देख सकते हैं इसका पेस्ट जो है वो बहुत एच्छे तरह से बन गया है बस यह बहुत जादा गाड़ा है उसको हमें पतला करने के लिए आदा गलास ठंडा पानी मिलाएंगे आपका जार के कपैसिटी जितनी है उसी हिसाब से पानी मिलाएं उससे जादा पानी डालेंगे तो उड़ सकता है जूस तो फिर 10-15 सेकंड चलाया है और आप देख सकते हैं यह पेस जो है बहुत ही स्मूथ हमारा रेडी हो चुका है इसके बीज को हमें हटाना है उसके लिए इस तरह से एक्स्ट्रेणर की मदद से हम चानेंगे इसको इस तरह से चंणी से चानेंगे बड़ी वाली तो यह बहुत ही जल्दी भीज इसके अलग हो जाते है शरबत को चानने के बाद जिस प्रकार से आपको पसंद है गाड़ा या पतला उस हिसाब से आप मटके का या फ्रीज का पानी इसके अंदर मिला सकते हैं अगर आपको इसके अंदर फ्लेवर मिलाने है कुछ तो जीरा भी जीरा पाउडर डाल सकते हैं काला नमक मिला सकते हैं या काली मीच का पाउडर भी डाल सकते हैं तो जिस प्रकार आपको पसंद है अगर आपको थोड़ी सी खटा चाहिए तो नीमु का जूस भी मिला सकते ह मैंने सिर्फ इसको प्लेन रखा है सिर्फ मिलाओंगी मैंने यहापे तीन बड़े चमबाचीन ही मिलाई है और पहले मैंने सिंद़ा नुमक तीन छुटकी मिलाए था बस इसी कॉम्मिनेशन में यह बहुत ही ज्यादा टेस्टी बनता है वो सेहत मन भी बहुत ज़्यादा है बस ध्यान रखना है दूद के साथ अमरूत का कॉम्मिनेशन नहीं करना है सिर्फ पानी के साथ आप चाहे तो फ्लेवर एड़ कर सकते है अलग-अलग इसी प्रकार से बहुत ही ज़्यादा हेल्दी मार्केट जेसा गुवावा ड इसके जिए मिलते हैं नेक्स रेसिपी के साथ तब तक के लिए थांग यू